लेट्स गो फार्मिन आपका स्वागत है मैं हूँ आपका दोस्त अन्वीर शेख फिरा आपके लिए कुछ खास लेगे दोस्तों आज जानेंगे हम के लोबर्स कैसे पाले हाउ टू लोबर्स हजबेंडरी दोस्तों चैनल पर नव्याओ चैनल को सब्सक्राइब करने चलार प्रण साथ में लाइकान भी दिया है दोस्तों जो लोबर्स होते हैं वो छोटे तोते जिन्हें अंग्रिजे में पैरा किट या बैंजी के नाम से भी जाना जाता है आपस मे लोबर्स के नाम से भी जाना जाता है लोबर्स को अगर साथ रहने का आउसर मिले तो वो अपनी जीवन साती को कभी नहीं बदलते नर्मादा एक दुसरे का अथ्यदिक ध्यान रखते हैं एक साल से अधिक आयू होने जाने पर एक मादा 6-8 अंडे देती है मादा अंडे अ अंडे के सेना तपस्या करने के समान ही है सब अंडों से बचे निकलने में भी 8-10 दिन और लगयाते हैं बच्चों की आखे करीब 15 दिनों बाद खुलती हैं लगबग एक महिने से उपर मादा को उसके गोसले में ही खाना खिलाने की जिम्मदारी नर्म बखो भी निबाते ह खाना बच्चों के चोश में डाल कर उनका पेड़ भरती है अगर आपको पालतु जानुवे रखने का शोक है परन्तु जगह की कमी है के कारण कुत्ता बिल्ली या कोई अन्य जानुवे नहीं रख पा रहे हो तो आप लवबर्स आसानी से पाल सकते हो तोते या मैना और उड़ सकते हो मैं भी हर दम खुश रहते हैं जब तक अंदेरा नहीं हो तब तक अपनी मीठी वोली में चहा चाहते रहते हैं जिसको सुन मन कुश रहता है साथ ही हैरानी होती है कि छोटे से पंची अकेले रहते हुवे भी जोड़ा बनाने और अपने बच्चे की चिस गनफुड की पिंजरे में चार लौबर्ट्स पाले जा सकते हैं उनकी पिंजरे में दो या तिन डालिया या लकडिया उनके बैटने के लिए छोटी सी दो मठकिया उनके परिवार बढ़ाने के लिए और छोटा सा मिटी का घुसोरा उनके पानी के लिए रखना खा लेते हैं हरी घास मीटी तुलसी और चुलाई के विजो को भी ये खुश होके खाते हैं बाजार से पालतु जानवर रखने वाले दुकानों से इनके लिए विशेज दाना भी लिया जा सकता है जिसे राला वगेरे कहते हैं लौबर्स अधिक सर्दी गर्मी और बरसात बर काफी कुछ सिख सकते हैं जैसे हर समय खुश रहना आपस में मिलजुल कर रहना अपनी परिवारिक जिम्मेदारी को माता पीता द्वरा मिलजुल कर खुशी खुशी निभाना और बच्चों की तब तक ही चिंता करना जब तक वह अंतिम निर्वय नहीं हो जाते तो दोस्त तेंक्स पर वाचिंग, लेर जो में आपका सोगते, तेंक्स पर वाचिंग, दोस्तो.